हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे और hptet की तैयारी जोरों शोरों से कर रहे होंगे। तो ये हमारा नॉन Medical का 2019 का पेपर, 2019 नवंबर का पेपर। तो देखते हैं इसके 30 क्वेश्चन। तो child psychology and development pedagogy teaching learning process subject dash play a significant role in the development of personality, examination, the interaction of heredity and environment, heredity environment. तो इंटरेक्शन हमारे जो डेवलपमेंट में ऑफ पर्सनैलिटी में सबसे ज़्यादा रोल किसका होता है? Interaction and interaction of heredity and environment. ये मैं आपको बता चुका हूँ कि दोनों का ही इक्वली रोल होता है। व्यक्तित्व के विकास के डैश का महत्वपूर्ण योगदान होता है, वंशानुक्रम और वातावरण की अंतक्रिया। The cephalocaudal principle of development explain that development proceed from. देखो सेफेलोकॉडल होता है हेड टू टो और प्रॉक्सिमल डिस्टल होता है सेंटर टू आउटवर्ड। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको कराया है। आपने अगर हमारी थ्योरी वाली सीरीज नहीं देखी है तो थ्योरी वाली सीरीज जरूर देखें। Dyslexia is associated with, dyslexia is, इसका आंसर होगा दोस्तों head to toe, option B. Dyslexia is associated with, देखो जो डायस्लेक्सिया है वो एसोसिएटेड है रीडिंग डिसऑर्डर से। डायस्लेक्सिया किससे संबंधित है? पठन विकार से, option C. Orthopaedic impair children are likely to have, शारीरिक रूप से अक्षम बच्चे डैश बच्चों को सामान्यतः डैश होता है, ठीक है। Orthopaedic impair children are likely to have dysgraphia. देखो जो ऑर्थोपेडिक चिल्ड्रन होते हैं इनको हड्डियों से रिलेटेड दिक्कत होती है, चलने फिरने से रिलेटेड दिक्कत होती है, इनकी मसल मूवमेंट ढंग से नहीं होती, हाथ पैर, तो इनको क्या दिक्कत हो सकती है? डिसग्राफिया, लिखने में दिक्कत हो सकती है। आगे चलते हैं। Which of the following is the not a domain of learning? कौन सा डोमेन ऑफ लर्निंग नहीं है? कॉग्निटिव, अफेक्टिव, कॉग्निटिव या स्पिरिचुअल। तो स्पिरिचुअल जो है वो domain of learning, domain of learning नहीं है, ठीक है। कौन सा? स्पिरिचुअल। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, जीवों में गुणों के विकास के लिए कौन जिम्मेदार है? देखो मैंने आपको बताया था कि जीवों में जो गुणों के विकास के लिए है, ठीक है, वो कौन जिम्मेदार है? वातावरण और जीन्स, ठीक है। परंतु जो गुण हमें अपने माँ माँ से मिलते हैं उसके लिए कौन जिम्मेदार है? उसके लिए जिम्मेदार है जीन्स। तो इसमें दोस्तों देखो, इसमें जीन्स है, इधर जीव नहीं है, जीन है, ठीक है, जीन है, और इसका जीन ही सी आंसर है, क्योंकि जो माँ बाप से हमें गुण मिलते हैं, ठीक है, जो माँ बाप से हमें गुण मिलते हैं वो जिम्मेदार हैं, ठीक है, वो वातावरण भी जिम्मेदार है, परंतु इन्होंने बोला जीवों में गुणों के लिए, गुणों के लिए, ठीक है, तो इसका आंसर जीन होगा। या दोस्तों इस क्वेश्चन में कुछ दिक्कत हो सकती है, ठीक है।
इंग्लिश वाला क्वेश्चन इंग्लिश में मत देखिए, ये क्या है, ये गलत है ऊपर। किंडरगार्टन प्रत्यय का निर्माण किसने किया था? जो किंडरगार्टन मेथड है उसका निर्माण किसने किया था? मॉन्टरी, मॉन्टेसरी, ड्यू, ड्यू, रॉसियू एंड फ्रेवल, फ्रोबल, फ्रोवेल। तो इसका निर्माण किया था दोस्तों फ्रोबेल ने। किंडरगार्टन के जनक कौन है? फ्रोबेल। मानव विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा क्रम सही है? मानव विकास के क्रम में मतलब कि हमारा डेवलपमेंट होता है उसकी स्टेजेस, कौन कौन सी स्टेजेस कैसे ठीक है। जैसे कि पहले शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था। नहीं, शैशवावस्था, उसके बाद आता है आपका बाल्यावस्था, उसके बाद आता है आपका किशोरावस्था, उसके बाद आता है प्रौढ़ावस्था। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। देखो शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। और इस इंग्लिश में बोले तो चाइल्डहुड, इन्फेंसी, इन्फेंसी, चाइल्डहुड और आपका एडोलेसेंस, उसके बाद आ गया आपका adolescent. The greater contribution of psychology to education is, greater contribution of psychology of education is subject orientation education, teacher orientation education, activity orientation education, child orientation education. तो सब कौन सा है इसका आंसर? चाइल्ड ओरिएंटेशन और, और, चाइल्ड ओरिएंटेड एजुकेशन। मनोविज्ञान का शिक्षा के लिए महत्वपूर्ण योगदान है। विषय उन्मुख शिक्षा, शिक्षित उन्मुख शिक्षा, गतिविधि उन्मुख शिक्षा, बालक उन्मुख शिक्षा। तो बालक उन्मुख शिक्षा option D. The nature nurture debate refer to the genetic and environment, behaviour and environment, biology and environment, upbringing and environment. तो देखो जो नेचर नर्चर डिबेट है मैंने आपको कराया था थ्योरी पोस्ट वाली सीरीज में कि ये क्या है, जेनेटिक एंड एनवायरनमेंट है। When a teacher consider boy as naturally better at mathematics than girl is shown that a teacher is than girl, it's shown that a teacher is. तो टीचर क्या शो कर रहा है इसमें? जेंडर बायस्ड, मोलेस्टिस, उसका माइंडसेट एथिकल, लिंग पक्षपाती, शिक्षाप्रद, सही दृष्टिकोण वाला, नीतिपरक। तो वो क्या कर रहा है? लिंग पक्षपाती शो कर रहा है, जेंडर बायसनेस शो कर रहा है। Child having some problem in seeing object according to NCF 2005 he should be admitted in. अगर बच्चे को, ठीक है, आ, कुछ देखने में प्रॉब्लम है तो उसको कौन से स्कूल में, आ, उसको कैसे एनसीएफ 2005 के अनुसार उसको कैसे स्कूल में एडमिट करना चाहिए? He should be admitted in open school, special school, inclusive school, integrated school. तो देखो जो एनसीएफ 2005 का बोलता है इंक्लूसिव स्कूल की बात करता है कि ऐसा स्कूल जहां सब बच्चों की सुविधाएं हो, ठीक है, सब बच्चों की सुविधाओं के साथ साथ उनकी वहां पे अच्छे से पढ़ाई हो सके। और इंटीग्रेटेड स्कूल होता है दोस्तों, इंटीग्रेटेड स्कूल होता है कि जहाँ पे, जहाँ पे बस बच्चों को डाल दें, सारे टाइप के बच्चों को, जहां उनकी लिए सुविधा ना हो। जैसे कि जो हमारे नॉर्मली सरकारी स्कूल होते हैं वो इंटीग्रेटेड स्कूल होते हैं, जहां दूसरे तरह के बच्चों को भी कई बार डाल देते हैं परंतु उनके लिए वहाँ सुविधा नहीं होती। स्पेशल स्कूल होते हैं जहाँ स्पेशल तरीके इंक्लूज जो स्पेशल बच्चों, जो इम्पेयर बच्चे हैं या दूसरे टाइप के बच्चे हैं, उनके लिए स्पेशल स्कूल हो, ठीक है।
Which of the following factor has the only effective position effect of learning? तो इसका आंसर होगा fear of learning, competition of with peers, meaningful association, pleasure from parents, pressure from parents. तो which of the following factor has the only effect of learning? तो मीनिंगफुल एसोसिएशन, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से का, किस कारक का अधिगम पर सिर्फ सकारात्मक प्रभाव पड़ता है? असफलता का डर, साथियों के साथ प्रतिस्पर्धा, सार्थक साहचर्य और अभिभावकों का दबाव। देखो ये तो सारे नेगेटिव वर्ड है। असफलता का डर, पर साथियों के साथ प्रतिस्पर्धा, अभिभावकों का दबाव, ये नहीं होना चाहिए। प्रेशर कोई बच्चे को अगर उसकी सार्थक साहचर्य हो रही है तो वो उसकी, अ, मीनिंगफुल लर्निंग है, इफेक्टिव लर्निंग है। Which of the following is not a domain of learning? तो इनमें से तो ये रिपीटेड, um, डोमेन ऑफ लर्निंग, अ, इसका जो आंसर है कौन सा था? आध्यात्मिक क्षेत्र नहीं था डोमेन ऑफ लर्निंग। और पीछे हमने जो क्वेश्चन किया था, अच्छा ये दो दो बार इन्होंने रिपीट किया है क्वेश्चन, पेपर में नहीं होगा परंतु इन्होंने जहाँ ये पेपर मैंने लिया है वहाँ से रिपीट हुआ है। Pro-, problem solving is a necessary of for dash of children, तो प्रॉब्लम सॉल्विंग नेसेसरी है बालकों के डैश के लिए समस्या समाधान आवश्यक है। बालकों के डैश के लिए समस्या समाधान आवश्यक है क्रिएटिव डेवलपमेंट। जहां भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड आएगा, जहां भी आपकी क्रिएटिव थिंकिंग से रिलेटेड आएगा, ठीक है, जहां भी आपका ये सब कुछ आएगा, यहाँ ये क्या होता है, ये होते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट। क्या डाइवर्जेंट थिंकिंग, क्या होते हैं डाइवर्जेंट थिंकिंग। ये बात भी ध्यान रखिएगा कि जहाँ प्रॉब्लम सॉल्विंग और क्रिएटिविटी होगी वहाँ डाइवर्जेंट थिंकिंग जरूर होगी, डाइवर्जेंट थिंकिंग तो यहाँ नहीं है, परंतु मैं आपको बता देता हूँ। Problem solving is necessary for creative development. बालकों के डैश के लिए समस्या समाधान आवश्यक है, सृजन-, सृजनात्मक विकास। अगला क्वेश्चन है, इनमें से, अ, एक सौ तैंतीस क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का क्षेत्र नहीं है? हमने कर लिया आध्यात्मिक क्षेत्र, ये हमने कर लिया। एक सौ, एक सौ चौंतीस क्वेश्चन हमने कर लिया। एक सौ पैंतीस क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा मनोवैज्ञानिक कारक नहीं है? Which one of the, which one is not the psychological factor? तो इनमें से कौन सा नहीं है? एटीट्यूड, मैच्योरेशन, रेडीनेस, एज। तो age is not a psychological factor. Which type of factor motivation is, which type of factor motivation is, अभिप्रेरणा किस प्रकार का कारक है? मोटिवेशन किस प्रकार का कारक है? फिजिकल, सोशल, साइकोलॉजिकल, कल्चर। तो ये है साइकोलॉजिकल। ठीक है, एक सौ सैंतीसवां question, who established first psychology laboratory in Jinping university Germany? किसने की थी? ये मैंने आपको कराया थ्योरी वाले में कि जो आपकी साइकोलॉजिकल यूनिवर्सिटी किसने की थी फर्स्ट, वुडन, वुडन, वुडंट ने की थी। Continued and comprehension evolution is teacher center, student center, assignment center, performance center. तो ये थी स्टूडेंट सेंटर।
Which of the following is not intelligence test? Standard Binet test, Wechsler Binet test, Raven progressive matrices और इंक ब्लॉट टेस्ट। तो इसका आंसर दोस्तों option D, ink blot test. Which of the following is not a development disorder? इसमें से कौन सा डेवलपमेंट डिसऑर्डर नहीं है? Autism, cerebral palsy, post traumatic stress disorder, attention deficiency, hyperactive disorder. तो इसमें से कौन सा डेवलपमेंट डिसऑर्डर, अ, नहीं है दोस्तों? तो इसका आंसर होगा पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। अधिघातज उत्तर दबाव विकास। Child centre pedagogy means giving primacy to children experience and their voice, the teacher uh, dictating the children would children what should be done. अच्छा, enabling the children to follow pres-, prescribed information या the teacher leading all the learning in the classroom. बाल केंद्रित शिक्षा, शिक्षा शास्त्र का अर्थ है बच्चे के अनुभव और उनकी आवाज़ की प्रमुखता देना, शिक्षक द्वारा बच्चों को आदेश देना कि क्या किया जाना चाहिए, निर्धारित सूचना का अनुसरण करने पर बच्चे का सक्षम बनाना, कक्षा में सारी बातें सीखने के लिए शिक्षक का आगे आगे होना, तो शिक्षक का आगे आगे होना। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, जो बच्चों के अनुभव और उनकी आवाज़ को प्रमुखता देना, चाइल्ड को सेंटर में रखना, उसकी प्रमुखता देना उसको। Which of the following factor affecting learning? Which of the following factor aff-, affecting learning? Motivation of the learning, maturation of the learning, teaching strategies and physical and emotional health of the learner. तो निम्नलिखित में से अधिगम को प्रभावित करती है शिक्षार्थी का उत्प्रेरणा, शिक्षार्थी का परिपक्वता, शिक्ष-, शिक्षक का यु-, युक्तियां एंड शिक्षार्थी और शारीरिक और संवेगात्मक स्वास्थ्य। तो दोस्तों इसका आंसर होगा A B C D, option D, दो सारे के सारे, ठीक है, इसका होगा सारे के सारे A B C D. Motivation भी जरूरी है, मैच्योरेशन, मैच्योरिटी भी जरूरी है, टीचिंग स्ट्रेटेजी भी जरूरी है, फिजिकल इमोशन हेल्थ भी जरूरी है। तो ऑप्शन डी, जिसमें ए बी सी डी सारे आ रहे हैं। Which of the following age group fall under late childhood? तो लेट चाइल्डहुड में कौन से होते हैं? छः से ग्यारह, एक से जीरो से दो होते हैं आपके इन्फेंसी, दो से छः होते हैं आपके, अ, अर्ली चाइल्डहुड, छः से सात से ग्यारह या छः से ग्यारह होते हैं आपके later childhood. Who has central place in education according to child psychology? तो चाइल्ड psychology के अनुसार जो चाइल्ड का सेंटर में रोल है। Human personality is the result of, human personality किसका रिजल्ट है दोस्तों? Human personality is the result of interaction between heredity and environment, ठीक है। Child centred education was advocate by which of the following thinker? तो चाइल्ड जो आपकी चाइल्ड, अ, एजुकेशन थी वो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन थी वो किसका एडवोकेट की गई थी? वो की थी जॉन डुई। तो जॉन डुई ही चाइल्ड सेंटर एजुकेशन के जनक माने जाते हैं। Dash is the process of arousing, sustaining and regulating activities. तो क्या है? मोटिवेशन, एप्टीट्यूड, इमोशन या कमिटमेंट। तो dash is the process of arousing, sustaining and regulating. तो ये है आपका motivation, option A.
The children whose I Q of is above 140 will be mental retired, genius, idiot, normal. जो बालक का जिसका बुद्धि लिपिड 140 से अधिक है वो है मानसिक रूप से मंद, प्रतिभाशाली, सामान्य, जड़ बुद्धि, तो वो है जीनियस दोस्तों। Multiple intelligence theory is given by multiple intelligence theory of intelligence थी जो बहु बुद्धि के बहुवृद्धि सिद्धांत का प्रतिपादक है वो है आपके Howard Gardner. The principle of trial and error was propounded by Thorndike, Binet, Kohler, Pavlov. तो ट्रायल एंड एरर थ्योरी थी, ये मैंने आपको कराई भी है, ये किसने दी थी? थॉर्नडाइक ने दी थी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।